Hello and welcome back again guys to engineers ka adda. आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो कंटिन्यू करते हैं हमारे पिछले वीडियो को जहां मैंने svd को समझाया कि ये क्या है, कहाँ काम आता है, किस लिए काम आता है। तो आज हम लोग उसके ऊपर numerical सॉल्व करते हैं। वहाँ पर मैंने कुछ कुछ टर्म्स बताए थे लाइक रैंक अप्रोक्सीमेशन, वो यहाँ पर आप लोग को समझ में आएगा कि वो होता क्या है। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही एक छोटा सा मैट्रिक्स लिया हुआ है 1 0 1 1 1 1। तो इसको सॉल्व करते हैं। पहला मैंने क्या कहा था कि svd में हम लोग क्या करते हैं, किसी भी मैट्रिक्स को svd में डिकम्पोज करने के लिए हम लोग तीन चीज़ निकालते हैं। क्या निकालते हैं हम लोग, उसका तीन चीज़ में कन्वर्ट करते हैं, यू में, सिग्मा में और वी ट्रांसपोज में। तो हम लोग यहाँ पर पहला स्टेप हमारा क्या होगा, हम लोग कर लेते हैं let A is equal to U sigma V transpose. तो हम लोगों ने इसको पहले, इसको मैंने कर लिया let A is equal to U sigma V transpose. इसको मैं थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ ताकि समझ में आए, ठीक है। अब इसको तो मान लिया। अब सबसे पहले हम लोग निकालते हैं, किसको निकालेंगे, हम लोग निकालते हैं v को, ठीक है। सबसे पहले हम लोग निकालते हैं v, v निकालेंगे तो v transpose आएगा। तो शुरू करना पड़ेगा, माफ कीजिएगा v नहीं, v transpose actually निकालना है, v transpose. तो v transpose कैसे निकलेगा, इसमें पहला स्टेप क्या है, हम लोग को करना है A transpose dot A, means इसको और A transpose को मल्टीप्लाई करना है। तो कर लेते हैं, चलिए कैसे होगा। A transpose क्या होगा, 1 0 minus 1 1 1 1 into A, A क्या है 1 0 माइनस 1 1 1 1। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा 2 0 0 3। मैं सॉल्व करके नहीं बता रहा हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग को मैट्रिक्स सॉल्व करना तो बेसिक है, अगर ये भी नहीं आता तो पहले बेसिक्स क्लियर कीजिए। तो ये यहाँ पर हो गया 2 0 0 3 आ गया। ये आ गया क्या हमारा ए ट्रांसपोज डॉट ए, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने ए ट्रांसपोज डॉट ए निकाला है। अब इसका क्या काम है पता चलेगा। अब जो हमारा मेन काम है यहाँ पर वो है टू फाइंड Eigen values. क्या निकालना है, Eigen values and vectors. ये निकालना आ गया तो आपका svd कुछ भी नहीं है, और अगर ये नहीं आया तो svd आप भूल जाइए। तो मैं बताता हूँ कैसे निकालना है। तो हम लोग को किसका निकालना है, Eigen value and vector निकालना है ए ट्रांसपोज डॉट ए का, क्योंकि इससे हम लोग को वी ट्रांसपोज मिलेगा जब हम लोग को यहाँ एक कॉन्स्टिट्यूएंट है। तो इसमें सबसे पहले Eigen value निकालने के लिए हम लोग को लेट करना पड़ता है, तो हम लोग लेट करते हैं let Lambda square minus S one lambda plus S two equal to zero. अब ये मत बोलिए कि यहाँ पर हम लोगों ने ये लेट क्यों किया, क्योंकि इसका कोई आंसर नहीं है, ये numerical है, इसी तरह सॉल्व होता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि टू प्लस थ्री फाइव क्यों होता है, सिक्स क्यों नहीं होता है, तो आपके पास कुछ आंसर है, वो ऐड करने से वही आएगा। तो इसी तरह से ये रूल ही है, ये फॉलो करना ही होगा। इसको आप लोग को रटना पड़ेगा कि कैसे क्या करना है। तो lambda square minus S one lambda plus S two किया। अब यहाँ पर रटना खत्म नहीं होता है, अभी और आप लोग को याद करना है। अब यहाँ पर हम लोग को दो टर्म, तीन टर्म अनकॉमन है, एक लैम्डा निकालना है, एस वन निकालना है, एस टू निकालना है। तो शुरू करते हैं एस वन से। एस वन निकालना आसान है। S one is equal to, S one क्या होती है, एस वन होती है, हम लोग ए ट्रांसपोज डॉट ए की निकाल रहे हैं ना, तो इसकी डायगोनल मैट्रिक्स को ऐड कर दीजिए। यहाँ पर डायगोनल मैट्रिक्स क्या है, थ्री और टू, तो three plus two is equal to five. ये आ गई हमारी एस वन की वैल्यू। नेक्स्ट निकालेंगे एस टू। एस टू में कुछ नहीं करना है, डिटर्मिनेंट लेना है टू जीरो जीरो थ्री का। डिटर्मिनेंट लेंगे तो इसका क्या आएगा, क्रॉस डिटर्मिनेंट कैसे निकलता है, cross multiply minus zero, three two जा six minus zero into zero zero equal to six. तो हमारा एस वन और एस टू तो आ गया। अब निकालना है लैम्डा, लैम्डा निकालेंगे तो लैम्डा स्क्वायर आ जाएगा। अब लैम्डा, तो इसको हम लोग लिखते हैं, अब वैल्यूज पुट करते हैं, lambda square minus five lambda plus six is equal to zero. अब इसको तोड़ना है, तोड़ के हमारे पास मैं एक करके दिखा देता हूँ, lambda square minus three lambda minus two lambda plus six is equal to zero. तो यहाँ से मैं लैम्डा कॉमन ले लेता हूँ, lambda minus three minus two lambda plus three is equal to zero. तो यहाँ से हमारे पास लैम्डा की वैल्यू क्या आई, लैम्डा की वैल्यू एक आई थ्री और एक वैल्यू आई टू। हमारे पास लैम्डा की दो वैल्यूज आई, थ्री और टू। ये आ गई हमारी आइगन वैल्यूज। लैम्डा को ही कहते हैं आइगन वैल्यूज। किसको कहते हैं, eigen value is equal to lambda. Eigen values आ गई। अब आइगन वैल्यूज की मदद से हम लोग को आइगन वेक्टर निकालना है। आइगन वेक्टर निकालना ही हमारा मेन काम है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, इसको कंटिन्यू करता हूँ। यहाँ पर मैं आइगन वेक्टर निकालना। अब यहाँ पर आप लैम्डा की हमारे पास दो वैल्यू आई थी, थ्री और टू, तो एक एक करके दोनों के लिए निकालना पड़ेगा। अब पहले थ्री के लिए निकालते हैं, आइगन वेक्टर फॉर थ्री। तो लिखते हैं when lambda is equal to three, when lambda is equal to three. तो यहाँ पर फिर हम लोग को करना है क्या, लेट, ये एच नहीं है एल है, ठीक है, let x one is equal to A B, ठीक है। ये अपने मैट्रिक्स के साइज के हिसाब से यहाँ पर ए और बी लिया क्योंकि यहाँ पर दो ही थे, दो कॉल, दो रो थे, इसलिए मैंने ए और बी लिया। अगर तीन होते तो ए बी और नीचे सी लेता, ठीक है, ए और बी।
Be eigen vector of A transpose dot A, क्योंकि हम लोग ए ट्रांसपोज डॉट ए का ही निकाल रहे हैं आइगन वैल्यूज और वेक्टर्स, यहाँ पर सब कुछ ए ट्रांसपोज डॉट ए पे काम हुआ है। नेक्स्ट, तो इज इक्वल टू क्या आएगा, A, so A transpose dot A into X one is equal to lambda into X one, ठीक है। A transpose dot A into X one is equal to lambda into X one, okay. तो अब इसको करते हैं, two zero zero three into X one क्या है, A B is equal to lambda, lambda क्या है हमारा थ्री, एक्स वन क्या है ए बी। अब इसको करना है सॉल्व, सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, एक, एक मैं सॉल्व करता हूँ, इसके बाद मैं सॉल्व करके नहीं दिखाऊंगा। तो इसमें ऐसे करना है, रो कॉलम रो कॉलम क्या है, two into A two A plus zero B zero B, two के साथ ए जीरो के साथ B is equal to three into A three A. तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, minus A plus zero B is equal to zero, ये हमारे पास एक आया, ठीक है। सेकंड, अब इसके साथ फिर ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे ऐसे, zero into A is zero plus three into B three B is equal to यहाँ क्या है three B equal to three B, three B three B cancel, means यहाँ पर क्या आया minus A plus zero B is equal to zero. तो ये हमारे पास दो वैल्यूज आए पहला आइगन वैल्यू के लिए। अब इसको क्या करना है, अब इसको करना है नॉर्मलाइज। तो अब अगर अब इसको एक्स वन के टर्म में लिखे तो क्या होता है, X one is equal to zero one, ठीक है। अब करना है हम लोग को क्या, नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। नॉर्मलाइज कैसे करते हैं, बहुत ही आसान है। ये जो है जीरो और वन, इसको आपको ऐसे लिखना है zero square plus one square, कितना आएगा root over one is equal to one. अब ये जो वन आया इसको दोनों से डिवाइड कर दीजिए, मीन्स क्या बोल रहा हूँ मैं, X one is equal to zero by one, one by one, तो ये क्या ही आएगा, वही सेम आएगा जीरो वन। तो ये आ गया हमारा नॉर्मलाइज्ड आइगन वेक्टर पहला, पहला आइगन वेक्टर हम लोग को मिल चुका है दोस्तों, ये है ये एक्स वन हमारा पहला आइगन वेक्टर। इसी तरह से हम लोग को सेकंड आइगन वेक्टर निकालना है when lambda is equal to two, when lambda is equal to two, ठीक है।
जब लैम्डा हमारे पास टू है। तो सेम प्रोसेस रिपीट करना है, let x two is equal to A B, same आप लोग को लिखना है two zero zero three into A B is equal to two A B. इसको मैं सॉल्व करके नहीं बताऊंगा, मैं डायरेक्ट लिखता हूं। इसका क्या आएगा, एन एक्स टू आएगा वन जीरो। ये है इसका नॉर्मलाइज्ड, नॉर्मलाइजेशन करके मैं कर रखा हूँ, ठीक है। तो हमारे पास दो वैल्यूज आई, एक ये वैल्यू और एक ये वैल्यू, ये हमारे पास दो आइगन वेक्टर्स आई, ठीक है। अब मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ नेक्स्ट पेज पे। तो अब हमारे पास फाइनल आंसर क्या आई, ओके ये पेज में देखिए हमारे पास ये वैल्यूज़ है और ये वैल्यूज़ है। तो हम लोग क्या निकाल रहे थे, हम लोग निकाल रहे थे वी, वी से ए ट्रांसपोज ए निकाला, ए ट्रांसपोज डॉट ए निकाला, ए ट्रांसपोज डॉट ए से आइगन वैल्यूज निकाली लैम्डा, फिर लैम्डा से आइगन वेक्टर निकाली, तो ये फाइनली अल्टीमेट वैल्यू आया वी ट्रांसपोज का। सॉरी ये वी ट्रांसपोज नहीं है, माफ कीजिए, ये वी है, वी, ठीक है। तो हमारे पास वी की वैल्यूज क्या है, v is equal to zero one one zero. अब यहाँ से हम लोग को वी ट्रांसपोज निकालना है, वी ट्रांसपोज, इसका अगर ट्रांसपोज करेंगे तो सेम आएगा क्योंकि ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। तो ये आ गया हमारा पहला आंसर, एक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट्स निकाल निकला वी ट्रांसपोज, ठीक है। अब हम लोग ये पेज था, इसके बाद ये, अब हम लोग नेक्स्ट निकालेंगे, क्या निकालेंगे, सिग्मा। अगर आप लोग को इतना दूर समझ में आ गया है तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, अब डरिए नहीं, अब जो है अब सब कुछ आराम है। अब क्या है नेक्स्ट हम लोग को निकालने के लिए, टू नंबर पे सिग्मा निकालेंगे। सिग्मा कैसे निकलेगा, sigma is nothing but is equal to order of A, order of A. A का ऑर्डर क्या था, ऑर्डर मतलब क्या, कितने बाय कितने का मैट्रिक्स है, टू बाई थ्री का मैट्रिक्स है, थ्री बाई टू का मैट्रिक्स है। तो हमारे पास यहाँ पर order of A sigma is equal to order of A है। तो यहाँ पर हम लोग सिग्मा निकालते हैं ऑर्डर ऑफ ए के बराबर। Order of A is means rank of A. तो वहां पर मैंने पिछले वीडियो में आप लोग को सिखाया था कि रैंक कैसे निकालना है। आप लोग क्वेश्चन देखिए और बताइए इसका रैंक क्या होगा, इसकी रैंक क्या है। इसकी रैंक होगी टू, क्या होगी, 2। Rank means number of non zero eigen values. Sorry, माफ कीजिएगा, इसकी नहीं, इसकी निकालनी है। ये जो हम लोगों ने वी निकाला है ना, इसकी, इसकी रैंक निकालनी है। एक्सट्रीमली सॉरी कंफ्यूजन के लिए। हम लोग को रैंक निकालनी है इसकी, इसकी रैंक है 2। तो अब क्या आ गया हम लोग का, सिग्मा इज इक्वल टू, ये फॉर्मेट है इसका लिखने का, sigma 1 0 0 0, where sigma 1 is a diagonal matrix. ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा कि मैं क्या कर रहा हूँ। सिग्मा 1 की जगह मैं यहाँ पर वैल्यू पुट कर रहा हूँ, सिग्मा 1 की जगह। अच्छा सॉरी, मैंने सिग्मा 1 का वैल्यू ही नहीं निकाला है, एक्सट्रीमली सॉरी। वैल्यू कैसे निकलेगा सिग्मा 1 का, ये कुछ नहीं है, lambda is equal to root over, sorry sigma is equal to root over lambda 1, that is root over 3। हमारे पास लैम्डा 1 की वैल्यू कितनी है, रूट ओवर 3। लैम्डा यानी कि Eigen value, देखिए याद नहीं है तो आप लोग को, ये देखिए यहाँ पर हम लोग ने लैम्डा निकाला था 3 और 2, तो वही यहाँ पर भी है। तो पहला हमारे पास जो सिग्मा का वैल्यू है ये, ये है, और दूसरा हमारे पास same lambda 2 means root over 2। तो अब हम लोग निकालते हैं सिग्मा इज इक्वल टू, यहाँ पर आएगा root over 3 0 0 root 2 0 and 0। जो सिग्मा 1 है इसकी जगह हम लोगों ने रूट थ्री और रूट टू को रखा है, और ये सिग्मा 1 क्या कहा मैंने, डायगोनल मैट्रिक्स है, तो यानी कि इसके एलिमेंट्स डायगोनली आएंगे। तो एक रूट थ्री यहाँ पर और रूट टू यहाँ पर, देखिए रूट थ्री और रूट टू, और जो एंड के जीरो जीरो थे वहाँ यहाँ पर है 0 और 0। तो ये हमारा अल्टीमेटली आ गया, सिग्मा भी आ गया। अब जो हमारा नेक्स्ट है टारगेट वो है निकालने का, क्या है निकालना है हम लोग को, यू। यू निकालना बिल्कुल सेम है वी ट्रांसपोज की तरह ही आप लोग को निकालना है, जैसे आप लोगों ने वी निकाला है वैसे ही यू निकालना है, बड़ा ही सिंपल है। नम-, नंबर 3 है यू। यू के निकले, यू के लिए फिर सेम आप लोग ए डॉट ए ट्रांसपोज कीजिए। वह हम लोगों ने क्या किया था, ए ट्रांसपोज डॉट ए किया था, अब करना है ए डॉट ए ट्रांसपोज। तो क्या होगा ये 1 0 माइनस 1 1 1 1 1 0 माइनस 1 1 1। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगा कि A dot A transpose is not equal to A transpose dot A. ये चीज़ को दिमाग में रखिएगा कि वहाँ पर निकाल लिया सेम वैल्यू यहाँ पुट कर दूंगा, ऐसा नहीं है, ये मत कीजिएगा। इसको आपको सॉल्व करना है, तो मैं सॉल्व कर चुका हूँ। इसका वैल्यू है 2 1 0 1 0 1 1 1 2, ठीक है। अब सेम हम लोग को जैसे वहाँ पर हम लोगों ने किया था वैसे ही सेम यहाँ पर भी करना है। अब इसके लिए हम लोग को आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स निकालना है ए डॉट ए ट्रांसपोज के लिए। वहां पर हम लोगों ने ए ट्रांसपोज डॉट ए के लिए निकाला था, अब ए डॉट ए ट्रांसपोज के लिए निकालना है। तो सबसे पहले वहां पर क्या किया था हम लोगों ने, एक कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन लिया था, सेम यहाँ पर भी लेंगे, lambda cube minus S one lambda square plus S two lambda minus S three is equal to zero. यहाँ पर लैम्डा क्यूब क्यों हुआ, क्योंकि ये थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स है, वहाँ पर टू बाई था, टू बाई थ्री का मैट्रिक्स था, ये थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स, इसलिए लैम्डा क्यूब है, लेकिन प्रोसेस सेम है। एस वन फिर कैसे निकलेगा, S one, S one same diagonal elements को प्लस कर दिए, two plus one plus two, two plus one plus two is equal to five. S two कैसे निकलेगा, एस टू हम लोगों ने कैसे निकाला था, डिटर्मिनेंट लेके। डिटर्मिनेंट यहाँ पर आप लोगों को दो दो के डिटर्मिनेंट लेने हैं। सबसे पहले ये two one one one, two one one one, ठीक है, plus second determinant corner elements two zero zero two, two zero zero two. Third क्या होगा, थर्ड होगा नीचे वाला one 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 two, one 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 two. Sorry ये डिटर्मिनेंट है, मैं मैट्रिक्स बना दिया, डिटर्मिनेंट है, डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स नहीं है, ठीक है, माफ कीजिएगा, ये डिटर्मिनेंट है। तो इसकी वैल्यू आएगी, मैं सॉल्व करके रखा हूँ, सिक्स। और जो हमारा एस थ्री है, एस थ्री कैसे निकलेगा, ये आप लोग के लिए नया है। एस थ्री में सेम डिटर्मिनेंट निकालना है, पूरे मैट्रिक्स का निकालना है, two one zero one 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 zero one two. इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे, कैसे निकालते हैं मैं दिखा देता हूँ। पहले टू को रखिए, ठीक है, टू को निकालिए, इज इक्वल टू ब्रैकेट दीजिए, इन दोनों को माइनस कीजिए, टू वन जा two minus one into one one plus इसको लीजिए वन ब्रैकेट। अब जिसको लिया है उसके रो और कॉलम को ढक दीजिए, वन इस मैंने इस वन को लिया है तो इसको ढक दीजिए और इसको ढक दीजिए, तो हमारे पास क्या बचेगा, वन टू जीरो वन, तो टू वन जा two minus one into zero zero plus यहाँ पर तो जीरो है तो मल्टीप्लाई करके फायदा नहीं है, तो इसका आंसर आएगा हमारे पास जीरो आएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास तीन आइगन वैल्यूज, सॉरी तीन S one S two value आ गए। अब हम यहाँ से इसके मदद से आइगन वैल्यूज निकालेंगे, इसको इक्वेशन में पुट करते हैं, क्या होगा, lambda cube minus five lambda square plus six lambda minus zero equal to zero. ये हो गया हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करना तो आप लोग को आता ही है, उम्मीद करता हूँ। तो इसको सॉल्व करके हमारे पास आंसर आएगा लैम्डा इक्वल टू थ्री, टू और ज़ीरो। तो ये आ गए हमारे पास आइगन वैल्यूज। अब सेम पहले जैसे आइगन वेक्टर निकाला था वैसे ही आइगन वेक्टर हम लोग को सेम निकालना है, सेम आइगन वेक्टर निकालना है। तो देखते हैं, पहला लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए क्या किया था वहां पर हम लोगों ने, सेम यहाँ करेंगे, लेट करेंगे x one is equal to A B C, ठीक है। और किसके लिए निकाल रहे हैं हम लोग, ए डॉट ए ट्रांसपोज के लिए निकाल रहे हैं, ये मत भूलिएगा। तो therefore A dot A transpose into X one is equal to lambda into X one. A dot A transpose क्या है हमारा value, two one zero one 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 zero one two into X one A B C is equal to lambda into A B C. तो इसको सॉल्व करता हूँ, मैंने वहाँ पर सॉल्व करके दिखा दिया था टेक्निक, अब मैं यहाँ पर सॉल्व कर नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिखता हूँ value minus A plus ten sorry one B plus zero C equal to zero, A minus two B plus C equal to zero. अब यहाँ पर हो गया लफड़ा क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया है और क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने में थोड़ी दिक्कत तो आती है। अगर आप लोग प्रैक्टिस करते हैं तो दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जो कि आप लोग कंप्यूटर ब्रांच से हैं तो कंप्यूटर में मैथ्स से रिश्ता नाता नहीं रहता है उतना, तो इसलिए थोड़ी सी दिक्कत आएगी। तो इसको मैंने सॉल्व करके रखा है, मैं अगर यह सॉल्व करने गया तो बहुत टाइम लग जाएगा। अगर आप लोग को ये सॉल्व करना नहीं आता है तो पहले वो सीख लीजिए कहीं से, फिर देखिए ये। तो इसका आंसर आएगा X one is equal to one one one. ये हमारा पहला वैल्यू आ गया, पहला वेक्टर क्या है वन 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 ये है। और इसको भी नॉर्मलाइज करना है, नॉर्मलाइज करेंगे तो सेम वैल्यू ही आएगा। मीन्स नॉर्मलाइज कैसे करना था मैंने बताया था, तीनों को ऐड कर दिए, root over one square plus one square plus one square, क्या आएगा रूट थ्री। तो नॉर्मलाइजेशन के बाद क्या हो जाएगा answer, one by root three, one by root three, one by root three. ये हो गया पहला लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए। सेम हम लोग lambda is equal to next क्या था हमारे पास, lambda is equal to two था, lambda is equal to two, lambda is equal to two के लिए निकालेंगे। मैं फिर से ये इस रिपीट नहीं कर रहा हूँ। तो लैम्डा इज इक्वल टू के लिए टू के लिए वैल्यू आएगा हमारे पास one by root two, zero, one by root two. और नेक्स्ट हमारे पास था lambda is equal to zero, तो जिसके लिए वैल्यूज आएंगे one by root six minus two by root six और वन बाई रूट सिक्स। तो फाइनली हमारे पास यू क्या आ गया, ये हम लोग सब कुछ यू निकाल रहे थे, यू के वैल्यूज क्या क्या आ गए, one by root three, one by root three, one by root three, one by root two, zero, minus one by root two, one by root six, minus two by root six, one by root six. तो ये हम लोगों की फाइनल आंसर आ चुकी है। हम लोगों ने यू भी निकाल लिया है, सिग्मा भी निकाल लिया है और वी ट्रांसपोज भी। ये हमारे पास यू आ गई और फिर ये हमारे पास सिग्मा आ गई थी और ये हमारे पास वी ट्रांसपोज। तो हमारा फाइनल आंसर यही होगा। अगर कोई क्वेश्चन हुआ तो हमारे पास इस क्वेश्चन का देख लीजिए, ये छोटे से क्वेश्चन के लिए मुझे चार पेज लग गए और इतना टाइम लग गया सॉल्व करने में, और वही मैंने पूरा सॉल्व नहीं किया। तो आप लोग सॉल्व करेंगे तो आप लोग को बहुत लंबा टाइम लगने वाला है। तो ये है इसका आंसर। हम लोगों ने थ्री कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, यू में, वी ट्रांसपोज में और सिग्मा में। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को मैंने अच्छे से समझा समझा पाया हूँ। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर Like कीजिएगा, Share कीजिएगा दोस्तों के साथ। मिलते हैं अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। Till then thank you and bye bye.